नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे WIRE DRAWING के बारे में। WIRE DRAWING यह COLD DRAWING प्रोसेस का एक टाइप है और सबसे पहले ये जान लेते हैं कि DRAWING प्रोसेस क्या होती है। DRAWING एक मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस है जिसमें बार या फिर ट्यूब के क्रॉस सेक्शन को कम किया जाता है डाइस के थ्रू उसको पास करके, और उसकी लेंथ को बढ़ाया जाता है, डायमीटर को कम किया जाता है। उसी प्रकार जो WIRE DRAWING है इसका प्रयोग वायर्स और ट्यूब्स की फिनिशिंग के लिए भी करते हैं। फिनिशिंग हम डायमीटर को कम करके कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो DRAWING और EXTRUSION, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस रहता है। DRAWING प्रोसेस में क्या होता है कि बार या फिर थिक वायर को अगर आप इस डायग्राम में देखें पुल किया गया है, जबकि EXTRUSION के केस में बार या फिर थिक वायर को पुश किया जाता है। DRAWING के केस में जो बार या थिक वायर है वो हमेशा टेंशन में रहती है, जबकि EXTRUSION के केस में बार या थिक वायर वो कंप्रेशन में रहती है। तो इस डायग्राम को अगर हम देखें, WIRE DRAWING में क्या होता है, एक सिंगल, सिंगल डाई या फिर सीरीज ऑफ डाइस के थ्रू हम क्या करते हैं, एक जो थिक वायर है उसको गुजारा जाता है। उस इसमें आप देख सकते हैं जो एक नंबर है ये हमें बताता है कि एक थिक वायर है या रोड है, इसके डायमीटर को कम किया गया है जब इसको डाई से पास किया जाता है। जो डाई इसमें हम यूज़ करते हैं वो मटेरियल उसका टूल स्टील हो सकता है, टंगस्टन कार्बाइड हो सकता है, डायमंड विद टंगस्टन कार्बाइड हो सकता है। जब हमें वेरी फाइन वायर की DRAWING करनी होती है तब हम सिंगल क्रिस्टल डायमंड डाइस का प्रयोग करते हैं। HOT DRAWING के लिए हम कास्ट स्टील डाइस का प्रयोग करते हैं। स्टील WIRE DRAWING के लिए टंगस्टन कार्बाइड से बनी डाइस का प्रयोग किया जाता है। कई बार क्या होता है कि इस डाइस को एक केसिंग में कवर किया जाता है जो एक स्टील केसिंग होती है। और उसके बाद बात करते हैं कि जो टेम्परेचर क्या रहता है WIRE DRAWING के दौरान। टेम्परेचर जब हमें स्मॉल वायर के केस में क्या होता है, जो टेम्परेचर है वो हमारा रूम टेम्परेचर रहता है जिस पे हम प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं। लेकिन जब लार्ज वायर होती है उस केस में फोर्सेस को कम करने के लिए एलिवेटेड टेम्परेचर पर DRAWING को परफॉर्म किया जाता है। तो बात करते हैं अब कि जो WIRE DRAWING प्रोसेस है वो किस प्रकार से होती है। यहाँ दो डायग्राम आपको नज़र आ रहे हैं कि सबसे पहले यहाँ जो ओरिजिनल वायर कोयल है जिसका डायमीटर ज़्यादा है उस डायमीटर को कम, कम करना है, उसको पास किया जाता है डाइज के थ्रू, नंबर ऑफ डाइज जो सीरीज़ में जुड़ी हुई हैं। इसमें कुछ स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले करना होता है जो थिक वायर है उसकी श्रिंकिंग करनी होती है। श्रिंकिंग का मतलब है कि जो वायर हमें रोलिंग मिल से पास करने के बाद मिलती है उसकी श्रिंकिंग की जाती है। और श्रिंकिंग को करने के लिए हम हैमरिंग कर सकते हैं, फाइलिंग से भी कर सकते हैं, रोलिंग से भी कर सकते हैं, या फिर स्वेंजिंग प्रोसेस से भी वायर श्रिंकिंग की जाती है। तो ऐसा पहले इसलिए करते हैं ताकि हम डाइज के थ्रू वायर को फिट कर सकें, क्योंकि वायर श्रिंकिंग करने के बाद थिक वायर को डाइज में फिट किया जाता है। इसके बाद जो थिक वायर है उसको पुल किया जाता है डाइस के थ्रू और पुल करते समय क्या होगा कि जो थिक वायर है वो प्लास्टिकली डिफॉर्म हो जाती है। तो ऐसा करने से जो वायर है उसका जो वॉल्यूम है वो सेम रहता है, लेकिन डायमीटर कम हो जाता है और उसकी जो लेंथ है वो बढ़ जाती है। और वायर को सीरीज में लगे छोटे साइज़ के डाइस के थ्रू पुल किया जाता है ताकि आवश्यकता अनुसार वायर का साइज़ हमें मिल सके। और इस प्रोसेस के द्वारा स्मॉल वायर के केस में जो एरिया की जो रिडक्शन होती है वो 15 परसेंट से 25 परसेंट के बीच में होती है और लार्ज वायर के केस में एरिया रिडक्शन 20 परसेंट से 45 परसेंट के बीच में होती है। और इस प्रोसेस के द्वारा जो वायर का डायमीटर है वो हमें जो कम से कम हम प्राप्त कर सकते हैं वो जीरो दशमलव जीरो दो पाँच एम एम हो सकता है। और इस डायग्राम में अगर आप देखें कि एक अलग से बॉक्स आपको नज़र आ रहा है, उसमें क्या होता है कि लुब्रिकेंट का हम इस्तेमाल करते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ अराइज होता है कि इस प्रोसेस में हम लुब्रिकेशन की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी। लुब्रिकेशन हम इसलिए करते हैं ताकि जो फ्रिक्शन है उसको कम किया जा सके और डाइज को वियर से बचाया जा सके। तो कह सकते हैं कि वायर के गुड सरफेस फिनिश और डाइज की लॉन्ग लाइफ को मेंटेन रखने के लिए WIRE DRAWING प्रोसेस में लुब्रिकेशन को करना पड़ता है। और लुब्रिकेशन करने के लिए ऑयल का इस्तेमाल किया जा सकता है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का इस्तेमाल किया जा सकता है। और लुब्रिकेशन कैसे कैसे की जा सकती है, एक होता है वेट DRAWING, जिसमें डाइज और वायर या फिर रोड को पूरी तरह से लुब्रिकेंट में डुबो कर रखा जाता है। एक होता है ड्राई DRAWING, इसमें वायर या फिर रोड को लुब्रिकेंट के कंटेनर के थ्रू पास किया जाता है, जिससे वायर या फिर रोड के सरफेस पर लुब्रिकेंट की कोटिंग हो जाती है। एक होता है मेटल कोटिंग, इसमें वायर या फिर रोड को किसी सॉफ्ट मेटल के साथ कोटिंग की जाती है जो एक सॉलिड लुब्रिकेंट की तरह कार्य करता है। तो अब बात करते हैं कि WIRE DRAWING की एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं। WIRE DRAWING का इस्तेमाल केबल बनाने में, इलेक्ट्रिकल वायरिंग बनाने में, spring, rod, paper clips, welding electrodes, musical instrument wire बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कॉन्टीन्यूस WIRE DRAWING मशीन का प्रयोग हम टेलीफोन की जो वायर्स होती हैं उसको बनाने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है WIRE DRAWING और इससे रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट बात कि WIRE DRAWING प्रोसेस से मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ में भी बदलाव आ जाता है कोल्ड वर्किंग के कारण। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।